मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में पिछले 11 मई से हिरासत में बंद निलंबित आईएएस पूजा सिंघल को माननीय सर्वोच्च न्यायालय से बड़ी राहत मिली है। उन्हें बेटी के मेडिकल ग्राउंड को देखते हुए एक महीने का अंतरिम जमानत की सुविधा प्रदान की गई है।
सुप्रीम कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग और भ्रष्टाचार के आरोप में निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल को बड़ी राहत दी है। मंगलवार को न्यायमूर्ति संजय किशन कौल और अभय ओझा की पीठ ने मेडिकल ग्राउंड पर पूजा सिंघल को एक महीने की अंतरिम जमानत दी है। कोर्ट ने पूजा सिंघल को रांची आने की मनाही की है। दिल्ली एनसीआर में ही रहने का निर्देश दिया है। सुप्रीम कोर्ट से पूजा सिंघल को जमानत मेडिकल ग्राउंड पर मिला है। पूजा सिंघल को करीब 7 महीने और 23 दिन बाद अंतरिम जमानत मिली है। कुछ दिन पहले प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में Sanjeevani health care private limited के अधीन चल रहे पल्स हॉस्पिटल और पल्स डायग्नोस्टिक को अस्थायी रूप से जब्त करने का आदेश जारी किया था। गौरतलब हो कि पूजा सिंघल को 11 मई को ईडी ने गिरफ्तार किया गया था। पूजा सिंघल को उनके खाते में जमा 1 करोड़ रुपए का हिसाब नहीं देने के कारण गिरफ्तार किया गया था। गिरफ्तारी के बाद उन्हें ईडी के विशेष जज पीके शर्मा के समक्ष पेश किया गया था। बता दें कि पूजा सिंघल को खूंटी में हुए 18 करोड़ रुपए के मनरेगा घोटाला और मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपों में 11 मई को गिरफ्तार किया गया था। लंबी पूछताछ के बाद 25 मई को पूजा सिंघल को जेल भेज दिया गया था। तब से लेकर जमानत मिलने तक पूजा सिंघल पूरे 8 महीने तक रांची के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में रहीं। इससे पहले 6 मई को ईडी ने पूजा सिंघल और उनके करीबियों के कम से कम 25 ठिकानों पर छापेमारी की थी। छापेमारी के दौरान पूजा सिंघल के पति अभिषेक झा के सीए सुमन कुमार के पास 19 करोड़ रुपए बरामद हुए थे। साथ ही निवेश से संबंधित कई अहम दस्तावेज भी बरामद किए गए थे।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।